नमस्कार आदाव आए बात करते हैं सोशल मीडिया पर चल रही एक वीडियो की इस वीडियो में बताने का पर्यास किया गया है कि शहिंशाय अकबर अंग्रीजों के पहले वो पढ़े लिखे नहीं थे मगर उनके पास पढ़े लिखे लोगों के जो टीम थी वो अच्छी तरह से सुचारू रूप से शहिंशाय अकबर द्वारा जारी किये गए फर्मानों को जंता तक लाने का काम करते थी और सही दिशा में ये काम होता भी था राजू ध्यानी इनका नाम है और शहिंशाय अकबर के यहां काम करने का तरीका था कैसे कैसे वो करते थे वो बताने का पर्यास किया गया है हलाकि देखा जाये तो भारत की आदाजी के बाद से हमारे यहां सत्ता में बैठे लोग इस तरह के कामों को करने का पर्यास तो करते हैं मगर सही रास्ते पर जाकर कर नहीं पाते और उससे पहले बियोंडी निदामपूर शहर महानगर पालिका के जो गार्डन है उसमें बहुत सारे जूले तूट चुके हैं इसलिए महानगर पालिका के लोगों को रास्तों पर जूला जूलने की सहुलते भी दे दी है तो सोशल मीडिया पर वाइरल एक वीडियो ये भी पहले देखते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या शहनशाय अकबर पढ़े लिखे नहीं थे तो वो काम कैसे करते थे और पढ़े लिखे लोगों से कैसे काम करवाते थे अब आई ये सुनते हैं राजू ध्यानी को मैं खान फक्र आलम क्या आप जानते हैं कि बादशा अकबर भी पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन वो इस बात को जानते भी थे और मानते भी थे कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ इसलिए उन्होंने मुकमल सियासियात याने एंटायर पॉलिटिकल साइंस की फरजी दिग्री हासिल करने की कोशिश नहीं की चुकि बादशा को अपनी लिमिटेशन्स पता थी इसलिए वो पढ़ाई लिखाई साइंस टेकनॉलजी इन सब मौामलात में अपना मोब बंद रखते थे चुकि बादशा ने खुद कभी परिक्षा नहीं दी इसलिए उन्होंने बच्चों को कभी ये नसीहब भी नहीं दी कि गणित के इमतिहान में कठिन सवाल पहले सॉल्ट करने चाहिए या नाले की गैस से चाय बन सकती है या बादलों का फाइदा उठा कर मुगलिया जहाज रेडार से बच सकते हैं अपनी अनपर्ता को छुपाने के लिए बादशा अगपर ने अपने से भी कम पढ़े लिखे और जाहिलों को अपना वजीर नहीं बनाया बलकि असली दिग्री और असली हुनर वाले एक्सपर्ट्स को अपने दरबार में जगह दी इन में से नौ सुपर एक्सपर्ट्स को नवरत्न कहा जाता था ये नवरत्न चुकि एक्सपर्ट्स थे इसलिए बादशा इन से सलाह लेते थे सलाप देते नहीं थे और देते भी तो नवरत्न फाल्तु की सलाप को एक्स्ट्रा टू ए भी मानकर इग्नोर कर देते थे दूसरी बात अकबर बाथशा में ये खास थी कि वो सही आदमी से सही काम लेते थे थे तो अकबर बाथशा ने कभी तान से से ये नहीं कहा कि आप रेवेणू समहा लिये राजा तोडर्मल गीत काएंगे कहने का मतलब ये कि बाथशा अकबर ने हिस्ट्री में करने वाले को रेजर्व बैंक का गवर्नर नहीं बनाया दूसरे बात बातशा अकबर की कैबिनेट में सभी किजमेदारियां तै थी और जवाब दे ही भी ये नहीं कि रेल का मामला हो तो खेल मंत्री जवाब दे, खेल के मामले में तेल मंत्री बोले, तेल के मामले में जेल मंत्री बयान दे बादशाह अक्बर के मंत्री अपना अपना काम किया करते थे खोग खोगा खेल नहीं खेलते थे बरहाल बादशाह अक्बर में सडकें बनवाईं शांदार इमारतें बनवाईं सराय बनवाईं बहुत कुछ बनवाया लेकिन जीते जी अपने नाम से जलाल उद्दीन मुहम्मद अकबर स्टेडियम नहीं बनवाया उन्होंने कभी अपनी नाकामी का ठीकरा अपने बाप हुमायों के सर पे नहीं पोड़ा अच्छा अकबर के दरबार में हमारे एक पूरवज व्यंगेकार यानि सेटारिस भी थे आप जानते हैं उनका नाम था बीरबल मज़े की बात ये कि बीरबल के ज़्यादा तर व्यंगे और कटा अक्ष बातशा अकबर की कम्यों और गलती उपर होते थे लेकिन इसके बावजूद बातशा ने न तो उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल करवाया और नहीं उनके खिलाफ एफ आयर दाखिल करवाई वालकि उन्हें अपना नवरत्न बनाया बातशा अकबर भी दिखने में अच्छे नहीं थे लेकिन उन्होंने न तो प्लास्टिक सर्जरी करवाई और नहीं रोज दो घंटे मेकप के लिए दिया करते थे हिंदुस्तान का शेहंशा होने के बावजूद बातशा अकबर दिन में पाँच बार कपड़े नहीं बदलते थे बातशा अकबर वलत फैसला देने के लिए मुंसिफ और खाजी पर दबाव नहीं डालते थे रियाया से किये हुए वाइदों को भूल नहीं जाते थे सब कुछ एक्चुल और ओरिजिनल करते थे पुरानी उजनाओं के नए नाम नहीं रखते थे और सबसे बड़ी बात कि बातशा अकबर ने मजभ को हमेशा सियासत से अलग रखा अपनी प्रजा में उन्होंने कभी धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया उनके नौ मेंसे चार रत्न, बीरबल, मानसिंग, तोडरमल और तांसिंग हिंदू थे और बाकिस अब भी हिंदू मुसल्मान करने वाले लोग नहीं थे बलकि फैजी ने महा भारत और गीता का फार्सी में अनुवात किया और अब्दुर्रहीम खानखाना के बारे में तो सब जानते हैं कि वो ब्रजिनन्दन भगवान श्री कृष्ण के अनन्य प्रेमी थे तो इस तरह बादशा अकबर ने साबित किया कि राजा अनपढ होते हुए भी महान हो सकता है बशर्ते उसका दिल साफ हो और सोच बड़ी हो बशर्ते राजा, जूठा, मकार, दोखे बाज और नफरती नहो उस्तर परदेश के मौनात भंजन का तूरज मारका लालते चोड, मोड, दर्द में बहुत ही लाबदायक, बहुत ही काम का यंडी शहर में मिलने का चिकाना याद रखें फिर्दोस पर्फिमर्स बागे फिर्दोस मचित के पास चोथा निजाम पोड, बिवन डी, मोबाइल नमबर आपकी स्क्रीम पोड़